सब्सक्राइब कीजिए the perfect classes channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 21 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। class 7 की worksheet है, विषय है सामाजिक विज्ञान, 11 DECEMBER 2020 की worksheet है। विद्यार्थी अपना नाम लिख लेंगे, कक्षा अध्यापक का नाम लिख लेंगे। टॉपिक है मुगल। क्रियाकलाप एक देखते हैं बच्चों। नीचे दिए गए संकेतों के आधार पर चित्र को पहचानिए। ये देखिए, चित्र को पहचानना है, सभी बच्चे जानते हैं इसे तो। और उसके विषय में कुछ पंक्तियाँ लिखिए। अच्छा, संकेत भी बताए हुए उन्होंने। दिल्ली में अवस्थित, दिल्ली में स्थित है ये, शाहजहां द्वारा बनवाया गया, शाहजहां के द्वारा बनवाया गया, ये भी पता है हमें। इसकी प्राचीर से प्रत्येक वर्ष प्रधानमंत्री स्वतंत्रता दिवस पर भाषण देते हैं। तो बच्चे, किसकी बात हो रही है? ये लाल किले की बात हो रही है। तो इसके बारे में हमें कुछ पंक्तियाँ लिखनी है, तो हम लिख देते हैं। देखिए, लाल किला, लाल किला दिल्ली के इलाके में स्थित लाल बलुआ पत्थर से निर्मित है। इस किले को मुगल शासक शाहजहां ने बनवाया था। बस इतना लिखेंगे लाल किले के बारे में, ठीक है। अब आगे देखते हैं हम। देखिए, पारिवारिक विरासत की अगर बात करें तो इनके पूर्वज जो माता पिता थे कहाँ के थे? माता तो थी चंगेज़ खान की वंशज और पिता थे तैमूर के वंशज। माता की ओर से वे चीन और मध्य एशिया के मंगोल शासक चंगेज़ खान, जिनकी मृत्यु 1227 में हुई, उसके उत्तराधिकारी थे। ठीक है, अगर अपनी मदर की तरफ से लगाएं तो। और अगर पिता जो थे उनके, वो कौन थे? तैमूर के वंशज थे उनके पिता। तो पिता की ओर से वह ईरान, इराक एवं वर्तमान तुर्की के शासक तैमूर, जिसकी मृत्यु 1404 में हुई, उनके वंशज थे। तो बच्चों, मुगल अपने को मुगल या मंगोल कहलवाना पसंद नहीं करते थे, क्योंकि, क्यों नहीं पसंद करते थे? क्योंकि चंगेज़ खान से जुड़ी स्मृतियाँ सैकड़ों व्यक्तियों के नरसंहार से संबंधित थीं। यहाँ स्मृतियाँ मुगलों के प्रतियोगियों उज़्बेकों से भी संबंधित थीं। मुगल तैमूर के वंशज होने पर गर्व करते थे, मतलब वो माँ की तरफ से तो मना करते थे अपने को कि हम मंगोलों से संबंधित नहीं है, बल्कि उन्हें गर्व होता था तैमूर के वंशज होने पर, जो उनके पिता की तरफ के थे। क्योंकि ज़्यादा इसलिए क्योंकि उनके इस महान पूर्वजों ने तेरह सौ अट्ठानवे में दिल्ली पर कब्जा कर लिया था, दिल्ली उनकी हो गई थी। ठीक है, तो यहाँ प्रमुख मुगल शासक भी बताए हुए हैं, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। तो यहाँ क्रियाकलाप दो में क्या करना है बच्चों? यहाँ करना है अध्यापक परिवारजनों की सहायता से उपरोक्त चित्रों की पहचान कीजिए एवं इन स्मारकों के संदर्भों में अनेक जानकारी प्राप्त कर लिखिए। तो बच्चे देखिए, ये है हुमायूं का मकबरा, ये है जामा मस्जिद, ये है ये है ताजमहल और ये है बुलंद दरवाज़ा। अब इनके बारे में हम लिखेंगे चारों के बारे में, ठीक है। तो देखिए, यहाँ पॉइंट में डाल देती हूँ पहचान करने के लिए। नंबर एक, हुमायूं का मकबरा आप लिखेंगे, ये भारत में मुग़ल वास्तुकला का प्रथम उदाहरण है। यह मकबरा दिल्ली में स्थित है और हुमायूं की विधवा, ठीक है, और हुमायूं की विधवा बेगम हमीदा बानो बेगम के आदेश अनुसार पंद्रह सौ बासठ में बना था। आप अलग अलग लिखना ना, मैंने मिक्स करके लिख दिया। अब देखिए सेकंड यहाँ से लिखेंगे जामा मस्जिद। जामा मस्जिद दिल्ली में स्थित एक मस्जिद है। इसका निर्माण सोलह सौ छप्पन में हुआ था। इस मस्जिद का निर्माण 1650 में शाहजहां ने शुरू करवाया था और इसे बनने में छः वर्ष का समय लगा और दस लाख रुपए लगे। ठीक है, तीसरा हमें लिखना है ताजमहल के बारे में, तो हम लिखेंगे ताजमहल भारतीय शहर आगरा में यमुना नदी के दक्षिणी तट पर एक हाथी दांत सफ़ेद संगमरमर का मकबरा है। मतलब जो हाथी दांत सफ़ेद संगमरमर का मकबरा है, इसे 1632 में मुगल सम्राट शाहजहां द्वारा अपनी पसंदीदा पत्नी मुमताज़ महल के लिए बनवाया गया था। और चौथा है बच्चों बुलंद दरवाज़ा। बुलंद दरवाज़ा भारत के उत्तर प्रदेश प्रांत में आगरा शहर से 43 किलोमीटर दूर फतेहपुर सीकरी नामक स्थान पर स्थित स्मारक है। इसका निर्माण अकबर ने करवाया था। तो इन चारों के बारे में आप लिख देंगे, ठीक है। एक एक लाइन का गैप दे देना, मैंने गैप नहीं दिया, आप गैप देकर लिख देना, ठीक है बच्चों। और चित्र भी चिपका देना ऐसे इन चारों के, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन है लास्ट में, मुगल स्वयं को मंगोलों की अपेक्षा तैमूर के वंशज क्यों कहलवाना पसंद करते थे? बस एक ही क्वेश्चन है, इसका हम आंसर दे देंगे यही worksheet में से। आप बस इतना लिख देना, मुगल तैमूर के वंशज होने पर गर्व का अनुभव करते थे, ज़्यादा इसलिए क्योंकि उनके इन महान पूर्वजों ने तेरह सौ अट्ठानवे में दिल्ली पर कब्जा कर लिया था। ठीक है बच्चों, तो ये आपकी worksheet सॉल्व हो गई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.